हाय फ्रेंड्स, आज आप सबके साथ मैं शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही टेस्टी पराठे की रेसिपी। इसका टेस्ट इतना यम्मी और चीज़ी है ना, आपने इसे एक बार बना के खा लिया ना, आप इसे बार बार बना के खाएंगे। बड़े तो क्या, बच्चों को भी आप इन्हें खिलाएंगे ना तो बच्चे भी इस पराठे को चट कर जाएंगे। बनाना बहुत ही ईजी है और बहुत ही टेस्टी बनता है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए सबसे पहले हम आटे को गूँथेंगे। तो यहाँ पे ये मैंने दो कप गेहूं का आटा लिया है और अब इसमें हम डाल देंगे आधा छोटी चम्मच नमक और दो छोटी चम्मच हम इसमें तेल डालेंगे। आप तेल की जगह पे यहाँ पे देसी घी भी इसमें डाल सकते हैं, लेकिन देसी घी को आप गर्म करके तब डालिएगा। अब इसमें हम डाल देंगे मेथी। एक छोटा कप यहाँ पे मैंने ये मेथी ली है, जिसको बिल्कुल बारीक काट लिया है। मेथी के आपके आपको पत्ते लेने हैं और बिल्कुल उन्हें बारीक काट लेना है। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से पहले मिक्स कर लेंगे और फिर हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इसका आटा गूँथेंगे। जिस तरीके से नॉर्मली हम पराठे के लिए आटा गूँथते हैं बिल्कुल वैसा ही गूँथेंगे, बहुत ज़्यादा टाइट नहीं, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं। लेकिन जो स्टफिंग वाले पराठे होते हैं उसके लिए हमें आटे को हमेशा हल्का सा सॉफ्ट गूँथना है। तो उसी तरीके से हमें इसको गूँथना है जिस तरीके से हम नॉर्मली आलू के पराठे बनाते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ये आटा गूँथ के रेडी है और अब हम इसे थोड़ी देर के लिए साइड में रख देंगे। ध्यान रखें बहुत ज़्यादा टाइट आटा नहीं गूँथना है। अब इसे ढक के रख देते हैं। चलते हैं फटाफट इसकी स्टफिंग बना लेते हैं। तो यहाँ पे हमें चाहिए फूल गोभी, जिसको मैंने कद्दूकस कर लिया है। ये एक छोटा कप ली है। एक छोटा कप ही हम इसमें बारीक कटी हुई प्याज डालेंगे। तो सबसे पहले हम इसमें थोड़ा सा नमक डाल देंगे, एक चौथाई चम्मच के करीब। मिक्स करेंगे और इसे उठा के साइड में रख देंगे पाँच मिनट के लिए, क्योंकि ये दोनों ही चीज़ पानी छोड़ती हैं। तो इसलिए पहले हमें इसे उठा के साइड में रख देना है, जिससे कि इसका सारा पानी निकल जाए। तो ढक के इसे साइड में रख देते हैं और पाँच मिनट के बाद अब हम इसका सारा पानी निकाल देंगे। तो उसके लिए इसको इस तरीके से दोनों हाथों के बीच में लेना है और कस के दबा देना है। अगर आप इन दोनों का पानी नहीं निकालेंगे तो जब आप इसमें सारे मसाले ऐड करेंगे, नमक ऐड करेंगे, तो इसमें काफ़ी पानी हो जाएगा, जिसकी वजह से जब हम पराठे में स्टफिंग भरेंगे ना तो वो बाहर निकल जाएगी। तो यहाँ पे देखिए गोभी में से और प्याज में से सारा पानी निकाल लिया है। अब इसमें हम बाकी सारी चीज़ें ऐड करेंगे। इसमें डाल देंगे एक से दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च, थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे। साथ ही में इसमें थोड़ा सा अदरक डाल देंगे। तो अदरक को इस तरीके से कद्दूकस करके डालेंगे। अगर आपको अदरक का टेस्ट पसंद नहीं है तो आप इस अदरक को स्किप कर सकते हैं। इसी के साथ हम इसमें डाल देंगे पनीर। तो मैंने यहाँ पे ये सौ से सौ ग्राम के करीब ये पनीर है, इसको भी हम कद्दूकस करके इसमें डाल देंगे।
तो पनीर आप इस अपने हिसाब से इसमें थोड़ा सा ज़्यादा भी डाल सकते हैं। और इसी के साथ अब इसमें हम डालेंगे चीज़। तो यहाँ पे ये मैंने प्रोसेस चीज़ ली है, ये हम इसमें डालेंगे दो से तीन क्यूब्स और साथ ही में डाल देंगे इसमें मोज़रेला चीज़। तो दोनों तरीके की चीज़ हमें इसमें डालनी है। तो ये देखिए यहाँ पे पहले हम ये प्रोसेस चीज़ इसमें डाल देंगे और फिर हम इसमें डालेंगे मोज़रेला चीज़। आधा कप से थोड़ी सी ज़्यादा या आधा कप तो आपको इसमें डालनी ही है। और ये मोज़रेला चीज़ है, इसे भी हम इसमें कद्दूकस कर देंगे। तो चीज़ आपको स्किप बिल्कुल भी नहीं करनी है, दोनों ही चीज़ इसमें डालनी है। और फिर हम इसमें डालेंगे मसाले। तो लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे इसमें आधा छोटी चम्मच, आधा छोटी चम्मच हम इसमें डालेंगे चाट मसाला, साथ ही में हम इसमें डाल देंगे आधा छोटी चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच या आधा छोटा चम्मच हम इसमें गरम मसाला डालेंगे और नमक डालेंगे स्वाद अनुसार। ध्यान रखें हमने आटे में भी नमक डाला था, चीज़ में भी नमक होता है, इसलिए नमक हिसाब से ही डालें। और अब इसमें हम डाल देंगे चिली फ्लेक्स आधा छोटी चम्मच के करीब और आधा छोटी चम्मच ही हम इसमें ऑरिगेनो डालेंगे। बस अब सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप इसमें क्या है बारीक कटा हुआ पालक भी डाल सकते हैं, आप इसमें गाजर भी ग्रेट करके डाल सकते हैं, शिमला मिर्च भी डाल सकते हैं, सब्जियां आप इसमें और भी डाल सकते हैं अपने हिसाब से। तो इनको हम सारी चीज़ों को ना हाथों से अच्छे से मिक्स करेंगे क्योंकि हाथों से ये अच्छे से मिक्स हो जाएंगी। तो देखिए यहाँ पे ये स्टफिंग बन के रेडी है। अब चलते हैं पराठे बनाना शुरू करते हैं। और यहाँ पे आटे को रखे हुए भी काफ़ी टाइम हो गया है, अच्छे से सेट हो गया है। एक बार इसे अच्छे से मसल लेंगे और फिर हम इसमें से लोई तोड़ेंगे। तो लोई हमें थोड़ी पतली नहीं, मीडियम साइज़ की लेनी है क्योंकि हमने इसमें स्टफिंग को भरना है। तो स्टफिंग वाले पराठे के लिए लोई हमें थोड़ी सी ज़्यादा लेनी है। अब इसके ऊपर थोड़ा सा सूखा आटा लगाएंगे और इसको बेलना शुरू करेंगे। तो हमें इसे थोड़ा सा बड़ा बेलना है और बीच में से हमें बहुत ज़्यादा नहीं बेलना, साइडों से बेल के इस तरीके से इसको इतना बड़ा बेलेंगे। अब इसके बीच में हम स्टफिंग रखेंगे। तो स्टफिंग हमें इसमें अच्छे से रखनी है, आप टेंशन ना लें कि ये स्टफिंग बाहर निकल जाएगी। तो तीन से चार बड़े चम्मच हम स्टफिंग लेंगे, अच्छे से इसमें रखेंगे बीच में। और हम ना इसे गोल नहीं शेप देंगे, हम इसको ट्रायंगल शेप में बनाएंगे। तो इस तरीके से ट्रायंगल शेप कर देंगे। इससे क्या है, ना तो स्टफिंग बाहर निकलेगी और जब आप इसे खाएंगे तो बीच में आटा भी नहीं रहेगा और बिल्कुल बढ़िया परफेक्ट पराठे बनेंगे। तो इस तरीके से साइड से आटे को उठाएंगे और इस तरीके से फोल्ड कर देंगे। इसके ऊपर अच्छे से दबा देंगे जिससे कि जो स्टफिंग है वो बाहर ना निकले, क्योंकि हमने इसमें चीज़ डाला है। अगर कहीं से भी स्टफिंग बाहर निकलेगी तो चीज़ क्या है, चिपक जाएगा तवे पे। अब इसके ऊपर हम लगाएंगे सूखा आटा और इसे हल्के हाथों से बेलेंगे। ध्यान रखें हल्के हाथों से बेलना है, बहुत टाइट हाथों से नहीं बेलना है। इस तरीके से इसको बेलेंगे और आप देखेंगे स्टफिंग बिल्कुल भी बाहर नहीं निकली है और चारों साइड अच्छे से स्टफिंग भरी हुई है।
अब इसका जो भी सूखा आटा है उसे हटा देंगे और चलते हैं अब इसे तवे के ऊपर डालेंगे। तो तवे को पहले आप हल्का गर्म कर लें, क्योंकि हमने इसमें चीज़ और बाकी चीज़ें ऐड करी हैं तो हमें पहले इसे मीडियम फ्लेम, बाद में हाई फ्लेम पे इसको सेकेंगे। पहले हम इसे मीडियम फ्लेम पे सेकेंगे जिससे ये कि ये कच्चा ना रहे और जो अंदर की साइड चीज़ है वो अच्छे से मेल्ट हो जाए। जैसे आप देखेंगे एक साइड से हल्का सा सिक गया है, फिर हम इसके ऊपर घी या तेल आप कुछ भी लगा सकते हैं वो लगाएंगे और इसके जो कोने हैं ना उसको भी अच्छे से सेक लेंगे दबाते हुए। और आप देखेंगे जैसे ये धीरे धीरे पराठा सिकने लगेगा ये एकदम फूल जाएगा। तो बस दोनों साइड से अच्छे से तेल या घी जो भी आपको लगाना है वो लगा लें और फिर बाद में आप गैस की फ्लेम को मीडियम टू हाई पे करके सेक सकते हैं। शुरू में आपको मीडियम फ्लेम पे सेकना है और जैसे ही धीरे धीरे सिकता जाएगा आप देखेंगे एकदम ये गुब्बारे की तरह फूल जाएगा। ये देखिए एकदम फूल गया है अच्छे से और कहीं से भी स्टफिंग बाहर नहीं निकली है। तो इस तरीके से आप ये पराठे बना सकते हैं, बहुत ही यम्मी लगते हैं, बहुत ही कम टाइम में बन जाते हैं। और जो हमने इसमें मेथी डाली है ना, मेथी से इन पराठों का टेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा, क्योंकि सर्दियों के मौसम में ये सब्जियां आती हैं, मेथी पालक आप इसमें यूज़ कर सकते हैं, बहुत ही यम्मी पराठे बनते हैं। बच्चों को आप इस तरीके से हरी सब्जियां भी खिला सकते हैं या बच्चों के टिफ़िन में भी आप इन्हें पैक करके रख सकते हैं। तो ये लीजिए यहाँ पे ये बहुत ही यम्मी चीज़ी पराठा बन के रेडी है। ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आप इसे सर्व करें टमाटो केचप के साथ, हरे धनिए की चटनी के साथ, ऊपर से या तो आप बटर डाल दें या अगर कुछ भी नहीं है तो प्लेन पराठा ही ये बहुत टेस्टी लगेगा। आज की मेरी वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ और जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जल्दी ही मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।